AKASHVANI Madhya Pradesh से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महजबीन अलमास। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल विकसित भारत संकल्प यात्रा की मध्यप्रदेश सहित छत्तीसगढ़, तेलंगाना, राजस्थान और मिजोरम में सूचना शिक्षा संचार वैन को वर्चुअल रवाना करेंगे। विकसित भारत संकल्प यात्रा के उद्देश्यों को जन जन तक ले जाने के लिए विशेष रूप से डिजाइन की गई तीन सौ छियासठ प्रचार वैन उपलब्ध कराई गई हैं। ये वैन नगरीय निकायों और ग्राम पंचायतों में जाएंगी और विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इसके साथ ही मेरी कहानी मेरी जुबानी कार्यक्रम में योजनाओं के लाभार्थियों की व्यक्तिगत कहानियों का उल्लेख होगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज सभी जिलों के जनप्रतिनिधियों से यात्रा के सफल आयोजन के संबंध में वर्चुअल संवाद करेंगे। निवाड़ी में विकसित भारत संकल्प यात्रा की समीक्षा बैठक में कलेक्टर के साथ अन्य अधिकारी भी शामिल हुए। शिवपुरी जिले में विकसित भारत यात्रा को लेकर आज जिला पंचायत के सीईओ उमराव सिंह मरावी ने शिवपुरी जनपद पंचायत के सभी पंचायत सचिवों की बैठक ली। नर्मदापुरम कलेक्टर ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जिले के सभी नोडल अधिकारियों, जनपद सीईओ और सीएमओ को संकल्प यात्रा के दौरान आयोजित सभी कार्यक्रम सफल तरीके से करने के निर्देश दिए हैं। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा है कि देश में समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए भाजपा प्रतिबद्ध है। उन्होंने नईदिल्ली में मीडिया से चर्चा में कहा कि देश की विधायिका और संसद के लिए समान नागरिक संहिता संविधान सभा का जनादेश था। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ चवालीस में संविधान सभा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में कुछ मामलों को लागू नहीं कर सकी और समान नागरिक संहिता भी उनमें से एक था। समान नागरिक संहिता लागू करने के बारे में कुछ राज्यों में उठाए जा रहे कदमों पर गृहमंत्री ने कहा कि ये बड़ा सामाजिक और कानूनी बदलाव है और इस पर सबकी राय की आवश्यकता है। भाजपा नेता भजनलाल शर्मा ने आज राजस्थान के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। भाजपा नेता दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा को भी राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी सहित कई केंद्रीय मंत्री, कई राज्यों के मुख्यमंत्री और अन्य नेता शामिल हुए। प्रदेश की सोलहवीं विधानसभा का प्रथम सत्र सोमवार 18 दिसंबर से प्रारंभ होगा। 21 दिसंबर तक चलने वाले सत्र में नवनिर्वाचित सदस्यों को प्रोटेम स्पीकर गोपाल भार्गव द्वारा शपथ दिलाई जाएगी। इस प्रथम सत्र में विधानसभा अध्यक्ष का निर्वाचन और प्रदेश के राज्यपाल के अभिभाषण के साथ शासकीय कार्य भी संपन्न होंगे। प्रदेश में ग्राम पंचायतों में पंचों के खाली पदों पर निर्वाचन प्रक्रिया आज से प्रारंभ हो गई है। इन पदों पर आज से नामांकन पत्रों को दाखिल किए जा रहे हैं। नामांकन पत्र 22 दिसंबर तक जमा होंगे। इसके बाद 23 दिसंबर को संवीक्षा और फिर नाम वापस लेने एवं चुनाव चिन्ह आवंटन का काम 26 दिसंबर को होगा। रिक्त पड़े पदों के लिए 5 जनवरी को मतदान और फिर उसी दिन मतगणना भी होगी।
सतना जिले में मुख्यमंत्री संजीवनी क्लिनिक योजना के तहत सतना नगर निगम को स्वीकृत कुल नौ संजीवनी क्लिनिक के भवन समय सीमा में तैयार कर गए हैं। नगर निगम की समीक्षा बैठक में बताया गया कि सतना नगर निगम को मुख्यमंत्री संजीवनी क्लिनिक योजना के तहत पच्चीस पच्चीस लाख रुपए की लागत से नौ वार्डो में नौ संजीवनी क्लिनिक भवन निर्माण कार्य स्वीकृत किए गए थे। इन भवनों के करीब इक्कीस से पंचानवे हजार रुपए तक प्रत्येक की लागत से तैयार सभी स्वास्थ्य विभाग को हस्तांतरित कर दिए गए हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि परीक्षा पे चर्चा का उद्देश्य तनाव को सफलता में बदलना और परीक्षार्थियों को मुस्कुराते हुए परीक्षा देने के लिए सक्षम बनाना है। सोशल मीडिया पोस्ट में श्री मोदी ने कहा कि कोई नहीं जानता कि विचार विमर्श और बातचीत के दौरान अध्ययन के बारे में कौन सा बड़ा सूत्र सामने आ जाए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला का आज मैहर पहुंचने पर रेलवे स्टेशन पर स्थानीय जनप्रतिनिधियों और नागरिकों ने स्वागत किया। जबलपुर हाईकोर्ट ने राज्य शासन से पूछा है कि प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती के मामले में किन नियमों के तहत ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों को अनारक्षित वर्ग में परिवर्तित कर ट्राइबल विभाग में पदस्थापना दी जा रही है। टीकमगढ़ जिले में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत रबी सीजन के लिए फसल बीमा के लिए अंतिम तिथि इकतीस दिसंबर है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।